यार suits में हर लड़का या आदमी सेक्सी ही दिखता है और हम ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं जिसमें हमने बताया था कि आपको suit कैसे स्टिच करवाना चाहिए। लेकिन चाहे आप स्टिच करवा रहे हो या फिर आप एक रेडीमेड suit ले रहे हो, आप पैसे काफी ज्यादा लगा रहे हो एक suit में, और इतना इन्वेस्ट करोगे तो अपने पैसों को वसूल भी तो करना चाहोगे। मतलब आप चाहोगे कि आप अपने suit को अलग अलग जगह पहन पाओ, अलग अलग तरीके से पहन पाओ, ताकि आप इतनी सारी आउटफिट्स बना लो सिर्फ एक suit से ही कि आपकी पर आउटफिट कॉस्ट बहुत कम हो जाए। What's up bro, welcome welcome back to BeYourBest. मैं हूं san kalra एंड आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा different ways to style a suit जिससे कि होंगे आपके पैसे वसूल। लेकिन इनमें से कौन सा स्टाइल आपकी पर्सनालिटी और आपके लाइफस्टाइल के लिए बेस्ट है वो बहुत ध्यान से सुनना। And to BeYourBest in looks and personality अभी सब्सक्राइब करो for new videos every week and हाँ, नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना। सबसे पहला तरीका है इसको एक थ्री पीस तरीके से एकदम क्लासिक लुक में पहनना। ये आप थोड़ी सी फॉर्मल ओकेजन्स में पहनोगे, जैसे कि इंटरव्यूज हो गए या फिर वेडिंग फंक्शंस हो गए, या फिर आप कोई कंपनी शुरू कर रहे हो और शार्क टैंक पे जाके पिच कर रहे हो तब पहन सकते हो। यार एक 3 piece suit में आप एकदम बॉस लगोगे। अब क्योंकि ये फॉर्मल ओकेजन पे पहन रहे हो तो साथ में आपको शूज फॉर्मल वाले ही पहने हैं, जैसे कि ब्रोक्स पहन सकते हो, मंक स्ट्रैप्स पहन सकते हो, और एक्सेसरीज भी आपको एकदम मिनिमल रखनी है। मैं तो कहूंगा सिर्फ एक अच्छी क्लासी सी घड़ी। इसमें ना पॉकेट स्क्वायर ऑप्शनल होता है, टाई भी एक्चुअली 3 पीस में ऑप्शनल ही होती है, तो आप सिचुएशन के हिसाब से और आपके मूड के हिसाब से डिसाइड कर सकते हो। तो अगर आपको एक सीईओ या फिर एक प्रोफेशनल की तरह फील करना है तो ये बेस्ट तरीका है। इससे थोड़ा सा कम फॉर्मल करना है तो आप अंदर से waistcoat हटा भी सकते हो। बस अंदर एक बेसिक कलर की व्हाइट शर्ट पहन लो, उसके साथ एक टाई और फॉर्मल शूज और ऊपर कोट वाली जैकेट। ये थोड़ी सी ज्यादा डेली formal wear टाइप की आउटफिट है, मतलब आप अपने ऑफिस में भी डेली लाइफ में या हफ्ते में एटलीस्ट एक बार तो पहन ही सकते हो। वैसे आपको ऑफिस टाइप की ओकेजन्स के लिए या जनरली फॉर्मल ओकेजन्स के लिए एक formal wear वीडियो अलग से चाहिए जिसमें आपको रूल्स भी बताऊं तो डेफिनेटली इस वीडियो पे 5000 लाइक्स करवा देना। इसमें आप एकदम आदर्श एम्प्लॉय लगोगे और ऐसी आउटफिट्स में ना काम करने में भी ज्यादा अच्छी फील आती है। एक्सेसरीज अगेन यहाँ पे मिनिमल रखनी है क्योंकि ऑफिस में पहन के जा रहे हो, कोई फैशन शो में नहीं जा रहे। यार नेक्स्ट तरीका है कि टाई हटाओ, प्लेन शर्ट हटाओ, कोई फन चेक शर्ट के साथ पहनो। अब क्योंकि आपकी चेक शर्ट भी थोड़ी सी सेमी फॉर्मल है तो ये आप ऑफिस में पहन सकते हो किसी कैजुअल फ्राइडे टाइप की ओकेजन पे, या ऑफिस की कोई पार्टी हो गई तो वहां पहन सकते हो, या एक्चुअली ये डेट्स पे भी अच्छी लगेगी। बस नीचे फॉर्मल शूज मत पहनना, लोफर्स पहन लेना तो कैजुअल और फॉर्मल परफेक्ट बैलेंस हो जाएगा पूरी आउटफिट में। और शर्ट का ऊपर का बटन बंद मत करना, मैं तो कहूंगा सेकंड बटन भी खोल सकते हो। अब क्योंकि आपने suit भी पहना हुआ है जो कि आपको थोड़ा सा मैच्योर दिखाता है, एंड आपने लोफर्स और एक कैजुअल शर्ट पहनी हुई है, सेमी कैजुअल शर्ट पहनी हुई है, इसलिए आप बहुत फन फॉर्मल वाइब दोगे कि मतलब ये ऑफिस का कूल बंदा है। यहाँ पे आप एक्सेसरीज में थोड़ी सी नेक चेन्स भी पहन सकते हो। नेक्स्ट टाइप की आउटफिट है शायद मेरी फेवरेट इस पूरे के पूरे वीडियो में, वो है एक पार्टी वेयर आउटफिट। यहाँ मैंने अपने suit के साथ पहना है एक ब्लैक कलर की प्लेन शर्ट, waistcoat मत पहनना बिल्कुल भी, और साथ में उसके साथ मैच करने के लिए मैंने नीचे पहने हुए हैं black leather Chelsea boots and साथ में कुछ एक्सेसरीज थोड़ा सा चमक फैक्टर लाने के लिए। इसमें आप लगोगे एकदम मतलब नेक्स्ट लेवल बॉस पार्टी के। इसमें आपने फॉर्मल को बैलेंस करने के लिए बहुत ज्यादा कैजुअल डाल दिया अपनी ब्लैक शर्ट और ब्लैक चेल्सी बूट से। किसी भी पार्टी में जाओगे सबसे ज्यादा सेक्सी आप ही लगोगे अगर आपने आउटफिट पहनी है तो। और बल्कि पार्टीज ही नहीं, अगर मैं रात के टाइम पे किसी लड़की के साथ डेट पे भी जा रहा हूँ तब भी मैं यही पहनना प्रेफर करूंगा। अपनी शर्ट के पहले दो बटन खुले रखना, और अगर आपकी बॉडी अच्छी बनी हुई है, चेस्ट वेस्ट एकदम प्रॉपर है, तो आप तीन बटन भी खुले रख सकते हो। लेकिन हाँ, मतलब उनको खोलने के बाद ऐसे करके मत रखना, उनको खोलने के बाद आप ऐसे ही थोड़ा साथ में रहने दे सकते हो। यार इन आउटफिट्स की ना ब्यूटी ही इसकी फिटिंग से आती है। अगर ये अच्छे से फिट नहीं होता तो ये पूरी आउटफिट टट्टी लगती है एकदम। तो ध्यान रखना जो भी आप सूट सिलवाओगे उसकी फिटिंग परफेक्ट होनी चाहिए, और अगर आपको जानना है कि वो कैसी होनी चाहिए तो वो सूट स्टिचिंग वाला वीडियो पक्का से देख लेना, बहुत अच्छा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। नेक्स्ट तरीका सूट को स्टाइल करने का है इसके टू पीस को, मतलब कि इसकी कोट को और इसकी पैंट्स को स्टाइल करना एक टर्टल नेक के साथ। सबसे सेफ कलर इस काम के लिए है एक क्रीम कलर की टर्टल नेक, और क्योंकि सूट थोड़ा सा फॉर्मल है एंड आपकी जो टर्टल नेक है वो भी थोड़ी सी मैच्योर वाइब्स वाली है, तो साथ में नीचे थोड़े से कैजुअल शूज पहनने होंगे। स्वेड में पहनोगे तो बेस्ट रहेगा क्योंकि वो थोड़ा ज्यादा कैजुअल फैक्टर ऐड करता है, जैसे मैंने यहाँ पे चेल्सी बूट्स पहने हुए हैं। और क्योंकि सूट डार्क ग्रे है तो ऑब्वियसली मैं शूज प्रेफर करूंगा कि ब्राउन कलर के हो। ये वाले वैसे मैं आपको फंडे और बताऊंगा formal wear वाली वीडियो में। जो आपकी टर्टल नेक है उसकी फिटिंग अच्छी होनी चाहिए, नहीं तो फिर आप जो ऊपर अपनी कोट की जैकेट पहनोगे वो आपको बहुत अजीब तरीके से आएगी। एंड ये आउटफिट में आप इतने मैच्योर और स्मार्ट लगोगे कि ये बेस्ट है डेट्स के लिए। मतलब डेट्स में तो लड़की को ऐसा लगेगा कि यार ये कितना रिस्पॉन्सिबल इंसान होगा, मेरा ध्यान रखेगा। एनीवे ये चेल्सी बूट्स का और पिछले जितने भी शूज हैं सब के मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं, आप वो सब जाके देख सकते हो। एंड टर्टल नेक पे भी वीडियो बनाया हुआ है, वो भी जाके देख सकते हो। नेक्स्ट तरीका एक सूट को स्टाइल करने का है कि इसका जो टू पीस है, मतलब इसका कोट और इसकी पैंट, उसको आप स्टाइल करो एक टी शर्ट और स्नीकर्स के साथ। हाँ, ये तरीका क्लासिक तरीका नहीं है, पुराने जमाने में ऐसा कोई नहीं करता था। ये रिसेंटली मतलब आज से पांच या छह साल पहले मैंने कुछ अमेरिकन यूट्यूबर्स को करते हुए देखा एंड मेरे को बहुत सही लगा ये तरीका। इसमें टी शर्ट और स्नीकर्स एकदम ही मैक्सिमम कैजुअल चीजें हैं और सूट मैक्सिमम फॉर्मल चीज है, तो वो बीच में आके सेमी कैजुअल बन जाता है। तो ये आप अलग अलग जगहों पे पहन सकते हो। कोई बेसिक डेट हो गई, कैफे लंच टाइप वाली, या किसी पार्टी में जा रहे हो, या किसी थोड़ी सी भी स्पेशल लोकेशन में जा रहे हो, ये अच्छा लगेगा। एकदम फॉर्मल नहीं लगेगा क्योंकि आपने शर्ट नहीं पहनी हुई, बट डिसेंट लगोगे। इसमें ट्रस्ट मी आप बहुत ज्यादा सेक्सी दिखोगे और कूल दिखोगे। ऐसा लगेगा यार इस जने को स्टाइल जरूर आता है, क्योंकि नहीं तो कौन एक सूट को एक टी शर्ट के साथ पहनता। बट हाँ, अब इसमें याद रखना कि आपकी टी शर्ट और आपके शूज एकदम बेसिक होने चाहिए। मतलब शूज तो वो वाले स्नीकर्स मैंने स्पोर्ट्स स्टार वाले पहने हुए हैं, बिल्कुल प्लेन है। एक तो व्हाइट कलर है तो मतलब कोई कलर ही नहीं है, और ऊपर से कोई डिजाइन नहीं है इन स्नीकर्स के ऊपर। आपकी टी शर्ट भी एकदम प्लेन होनी चाहिए, उसमें कोई डिजाइन कुछ नहीं होना चाहिए। साथ में इसके अंदर कूल फैक्टर ऐड करने के लिए आपको एक्सेसरीज तो अच्छे से पहननी ही है। नेक्स्ट तरीका अपने सूट को स्टाइल करने का है, अपने टू पीस को यानी कि अपनी कोट और अपनी पैंट को आप पहनो एक व्हाइट शर्ट और साथ में स्वेटर के साथ। तो आपके कोट की शेप के साथ मैच करने के लिए जो स्वेटर है वो वी नेक स्वेटर ही होना चाहिए, तभी सेक्सी लगोगे। और साथ में आपकी शर्ट एकदम प्लेन बेसिक कलर की होनी चाहिए, नहीं तो फिर आप पूरे लुक की क्लास खराब कर दोगे। मैं तो कहूंगा सिर्फ व्हाइट शर्ट पहनो और जो आपका स्वेटर होगा वी नेक वाला वो एकदम फिटेड होना चाहिए। वो लूज होगा तो अगेन आपके कोट की शेप खराब हो जाएगी। और आपके स्वेटर का कलर कोई ब्लैक या फिर कोई बेसिक न्यूट्रल कलर ही होना चाहिए, झटाक कलर नहीं होना चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पे मरून कलर का पहना हुआ है। साथ में मैंने पहने हैं बेज कलर के स्वेड चेल्सी बूट्स, क्योंकि ऊपर स्वेटर की वजह से ज्यादा फॉर्मल ना लगे और मैं थोड़ा सा एकदम एक्सट्रीम फॉर्मल से थोड़ा सा कम लगूं ताकि मैं डेली ऑफिस में भी पहन पाऊं, इसलिए मैंने स्वेड के चेल्सी बूट्स पहने। और ब्राउन की कोई भी शेड डार्क ग्रे से तो मैच कर ही जाती है जनरली। यार नेक्स्ट तरीका इसको स्टाइल करने का, अगेन जो मैंने अमेरिकन यूट्यूबर्स को करते हुए देखा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मुझे ये तरीका बिल्कुल भी पसंद नहीं है, एक हुडी के साथ। लेकिन मैंने यहाँ पे एकदम प्लेन हुडी चूज करी है ताकि सूट की लुक के साथ ज्यादा परेशान ना करे। एंड साथ में हुडी के साथ ही मैचिंग मैंने नीचे व्हाइट कलर के ही स्नीकर्स पहने, एकदम प्लेन। फंडा इसका भी वही है जो व्हाइट टी शर्ट वाली आउटफिट के साथ था, लेकिन ये आउटफिट थोड़ी सर्दियों के लिए, थोड़े ठंड वाले एरियाज के लिए ज्यादा सूटेड है। अगेन आप इसको पार्टीज वगैरह में पहन सकते हो, थोड़ी सी कैजुअल सी डेट्स में भी पहन सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से एक हुडी और सूट मिक्स नहीं होने चाहिए, मुझे पर्सनली पसंद नहीं है।
तूने तो पहना है खुद।
मैं तो तरीके बता रहा हूँ, सारे मुझे पसंद थोड़ी ना होने चाहिए। यार जो नेक्स्ट तरीका है उसमें आपको सिर्फ इसकी पैंट और इसका waistcoat पहनना है, ऊपर का कोट नहीं पहनना, और उसके बटन्स आपको रखने हैं खुले और अंदर एक व्हाइट शर्ट पहनी है। ये लुक एकदम परफेक्ट है किसी भी कॉकटेल पार्टी के लिए। तो आप मानो कि आप पहन के तो पूरा सूट गए थे, बट आप अपना ऊपर का कोट उतार के अंदर waistcoat के बटन्स खोल के एकदम कॉकटेल पार्टी वाली लुक में आ जाओगे। ये मतलब ये ऐसी लुक है कि अगर मैंने घर पे कोई कॉकटेल पार्टी रखी तो मैं लोगों को इन्वाइट करने के लिए ऐसे हाथ में अपना वाइन का ग्लास पकड़ के जाऊंगा और अपना दरवाजे से अंदर लेके आऊंगा। इसमें याद रखना कि स्लीव्स को जरूर रोल अप कर लेना, उससे आप और ज्यादा हैंडसम लगोगे। और waistcoat एकदम फिटेड होना चाहिए, कहीं से भी waistcoat लूज नहीं होना चाहिए, चाहे थोड़ा सा आपका दम घुट जाए लेकिन लुक्स तभी अच्छी आएंगी। नेक्स्ट आउटफिट है कि आपने अपने 3 piece suit में से सिर्फ पैंट्स पहनी। अब यार ये पैंट्स के तो हजार तरीके के स्टाइल हो सकते हैं, जैसे मैंने आपको चीनोज वाले वीडियो में दिखाया हुआ है ग्रे चीनोज को कैसे स्टाइल करते हैं, उसी तरीके से इनको भी आप कैसे भी स्टाइल कर सकते हो। इसकी बेस्ट बात यह है कि एक सूट वाली पैंट से अच्छी फिटिंग आपकी पूरी अलमारी में किसी भी पैंट की नहीं हो सकती। एंड नेक्स्ट लुक इसी तरीके से है आपके सिर्फ कोट को पहनना। एंड सिमिलरली इस कोट को भी ब्लेजर की तरह पहनने के हजार तरीके हो सकते हैं, जो कि मैं आपको ब्लेजर वाली वीडियो में जरूर बताऊंगा, जिसके लिए आपको 5000 लाइक्स करवाने पड़ेंगे। नेक्स्ट लुक है मेरी फेवरेट, क्योंकि ये जिस टाइम पे वीडियो बाहर आ रहा है उस टाइम पे मैं हूँ गोवा में, और वहां पे सबसे फेमस चीजें होती हैं वहां के कसिनोज। वहां कसिनोज में पहनने के लिए मुझे चाहिए एकदम गैंगस्टर लुक। तो समर्स में जो मैं प्रिंटेड शर्ट्स पहनता था उसको मैं अपने सूट के अंदर पहनूंगा तो एकदम गैंगस्टर लुक आएगी। साथ में मैंने पहने हैं ब्लैक कलर के लोफर्स। ये लुक थोड़ी सी एजी लुक है तो शायद सबको पसंद नहीं आएगी, लेकिन अगर आप किसी गोवा जैसी जगह जा रहे हो या किसी पार्टी में जा रहे हो किसी स्पेशल जगह पे, तो आप ये जरूर पहन सकते हो, एकदम स्टैंड आउट करोगे और बहुत ज्यादा ऐसा लगेगा कि आप बहुत फैशनेबल हो। इसके साथ क्योंकि गैंगस्टर लुक है तो एक्सेसरीज भी थोड़ी सी गैंगस्टर गोल्ड टाइप की होनी चाहिए। वैसे पहनने को आप इसके साथ व्हाइट कलर के स्नीकर्स भी पहन सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से लोफर्स इसकी गैंगस्टर लुक में बहुत ऐड कर रहे हैं। और क्योंकि ऊपर प्रिंटेड शर्ट है तो उसकी कैजुअल फैक्टर को बैलेंस करने के लिए थोड़ी सी थोड़ी सी मेच्योर चीज चाहिए थी, तो मैंने लोफर्स पहन लिए। एंड लास्ट एक बोनस लुक है, बस इतना कि आपने जो 3 piece suit पहना है उसके ऊपर आप अगर एक ओवरकोट पहन लोगे तो नेक्स्ट लेवल क्लासी लगोगे, पीकी ब्लाइंडर्स वाली लुक आएगी। तो थॉमस शेल्बी जैसा सेक्सी और स्मार्ट और क्लासी दिखना है तो डेफिनेटली एक ओवरकोट के साथ भी आप ट्राई कर सकते हो अगर आपके यहाँ इतनी ठंड पड़ती है तो। I hope ये सारे सूट के स्टाइलिंग के तरीकों से मैं आपको कन्विंस कर चुका हूँ कि एक अच्छा सूट आपको अपने लिए सिलवाना ही चाहिए, जिसके लिए आप हमारी सूट स्टिचिंग वाली वीडियो भी देख सकते हो। एंड सूट सिलवाने के लिए अगर आपको पैसे बचाने हैं तो हमारे गिव अवे में पार्टिसिपेट करो ना, क्योंकि इस वीडियो पे भी 5000 लाइक्स कंप्लीट होते ही मैं गिव अवे करूंगा एक 2000 रुपीज का ऑनलाइन शॉपिंग वाउचर मेरे किसी एक लकी सब्सक्राइबर को, जिसका रिजल्ट अनाउंस होगा हमारे इंस्टाग्राम पेज पे। तो गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको सब्सक्राइबर तो होना ही पड़ेगा, साथ में इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कमेंट्स में मेरे को बताओ कि आपकी फेवरेट लुक कौन सी थी इन सब में से। एंड that's it. तो गिव अवे के लिए all the best, look your best, feel your best and BeYourBest.